इधर जगदलपुर शहर के कुमारपारा स्थित मर्यादित सहकारी समिति भवन में संभाग स्तर के लैम्प्स कर्मचारियों की बैठक आहूत हुई, जिसमें dhan kharidi के बहिष्कार के नारे लगाए गए। देखिए खास रिपोर्ट। एक और पूरे प्रदेश में जो है dhan kharidi को लेकर के उत्साह है किसानों में, क्योंकि एक नवंबर से बताया जा रहा है धान की खरीदी होनी है। ऐसे में जो है अभी पूरे संभाग स्तर से यहाँ पर मौजूद हैं जो धान खरीदी करने वाले हैं, जो लेम्स वाले हैं, यहाँ पर पहुँचे हुए हैं और इनका कहना है कि धान की खरीदी का बहिष्कार किया जाए। आखिर बहिष्कार करने की यहाँ पर बात क्यों की जा रही है, इनसे ही जानेंगे आखिर ऐसे क्या मुसीबत आन पड़ी कि dhan kharidi का बहिष्कार करना पड़ रहा है, क्योंकि पूरे प्रदेश भर में जो किसान हैं वो dhan kharidi का इंतजार करते हुए बैठे हुए हैं। ऐसे में अगर यहाँ पर धान का खरीदी का बहिष्कार किया जाता है तो यहाँ पर सहकारी समिति के कुछ पदाधिकारी मौजूद हैं, इनसे ही जानेंगे चर्चा करके कि आखिर क्यों जो है dhan kharidi को बहिष्कार करने की बात यहाँ पर कही जा रही है। सर, आपका शुभ नाम बताएंगे।
मेरा नाम मनबहाल महावीर है। मैं जिला अध्यक्ष नारायणपुर और यहाँ मेरे को संभाग अध्यक्ष बनाया गया है। आज हम बस्तर संभाग, सुकमा, दंतेवाड़ा, बीजापुर, जगदलपुर, कोंडागांव, कांकेर, नारायणपुर के दूरस्थ अंचलों से हम पूरे कर्मचारी यहाँ एकत्रित हुए हैं। शासन द्वारा हमें बहुत महत्वपूर्ण कार्य दिया जा सौंपा जाता है, dhan kharidi का कार्य सौंपा जाता है, जिसका समय में उठाव नहीं होने के कारण धान जो है सूख जाता है। और धान सूखना धान की नैसर्गिक प्रवृत्ति है। हम जब धान खरीदते हैं तो सत्रह परसेंट में धान खरीदते हैं, परंतु वही धान अप्रैल, मई मई जून तक उठाव होता है, तो धान की सुखद उसकी नैसर्गिक प्रवृत्ति है, धान सो सूखना ही सूखता ही है। उसके बावजूद भी प्रशासन द्वारा हमें किसी प्रकार का सुखद नहीं दिया जाता है और हमारे ऊपर कर्मचारियों पर सोसाइटी के जितने कर्मचारी हैं उनके ऊपर दबाव बनाया जाता है कि आप जीरो परसेंट में धान का परिधान कीजिए, अन्यथा आपके ऊपर FIR दर्ज किया जाएगा, आपको जेल भेज दिया जाएगा। इस प्रकार से हमारे ऊपर दबाव बनाया जाता है। हम
तो, तो इस वक्त आप लोगों की मांगे क्या है, प्रमुख मांग क्या है आपकी सरकार से, आप लोग चाहते क्या हैं? क्योंकि जो है बहुत कम समय में अभी dhan kharidi जो है शुरू होना चाहिए। ऐसे में अगर आप लोगों का बहिष्कार होता है तो इसका असर कहीं ना कहीं किसानों के ऊपर पड़ने वाला है। तो आप लोगों की प्रमुख मांगे क्या है जो आप सरकार तक पहुंचाना चाहते हैं?
हमारे हम लोगों का प्रमुख मांग है कि हम dhan kharidi में हमको सुखद प्रदाय किया जाए। जब तक शासन जो है हमको वास्तविक जो धान सूखता है उसका प्रतिपूर्ति नहीं करेगा, तब तक हम लोग वह dhan kharidi का कार्य नहीं कर पाएंगे। हम तो आज ही हम किसान जो है प्रभावित होगा। हम तो जिस दिन से नौकरी कर रहे हैं, जिस दिन से dhan kharidi कर रहे हैं, उस दिन से हम लोग प्रभावित होते आ रहे हैं। संगठित रूप से हमने कह दिया है कि जब तक हमारे ये जब सुखद का प्रावधान है, हमारी जो वास्तविक जो मांग है उनका प्रतिपूर्ति नहीं होगा, तब तक हम लोग dhan kharidi का बहिष्कार करेंगे, नहीं कर पाएंगे।
तो अब तो ये देखने वाली बात है कि इनकी मांगों को कब तक जो है मान लिया जाता है, नहीं मान लिया जाता है, क्योंकि इसका सीधा सीधा असर किसानों पे पड़ने वाला है। मेरा नाम है दिलीप गुहार, आप देख रहे थे public Reporting.